रिवर्श कार आप देख रहे हैं तेज़ खबर 24 और वक्त है खबरों का रिवर्श रहर के सिटी कोट वाली थाना छेट रंतरगत पूर्व सांसत यमुना प्रशाद सास्तर के घर में चोरों ने धावा बोल दिया घर का ताला तोड़ कर सारे सामान को अस्तिवस्त करते हुए गैस सिलेंडर सहीत कई कीमती सामान लेकर अग्याद चोर चमपत हो गए घटना को लेकर पूर्व सांसत यमुना प्रशाद सास्ती के पूत्र देवेंद्र शास्तरी ने बताया कि त्योहार के चक्तर में वह अपने गाउं सूरा गए हुए थे सुबह आकर देखा तो घर का सारा सामान बिखरा हुआ था बाहर एक सरौता मिला है जिससे अग्याद चोरो ने घर का ताला तोड़ा और अंदर प्रवेश कर गए चोरो ने चोरी करने के बाद घर में लैट्रिन भी कर दी घटना की जानकारी मिलने के बाद कोतवाली पुलिस मौके पर पहुची और आरोपियों के समद में आवश्यक साक्ष जुताए जा रहे है फरियादी देवेंड शास्त्री का कहना है कि अभी वह अंदर नहीं गये लेकिन बाहर से दिखाई दे रहा है कि रसोई गयास सिलेंडर चोरी हो चुका है वहीं घर का सारा सामान बिख्रा हुआ पड़ा है अल्मारियों के ताले तूटे हुए है हाला कि अभी तक यह इस पस्ट नहीं हो पाया है कि चोर क्या क्या ले गए लेकिन माना जा रहा है कि चोरों ने फुरसत से घर की तलाशी ली है आपको बता दे कि बीती रात पुलिस के द्वारा हाका निकाला गया था जिसमें समान थाना छेत्र के फ्लाई ओवर के नीचे दरजन भर उन ठेला ग्यापारियों पर कारिवाई की गए जिनके यहां शराबियों की भीड लगी हुई थी जहां एक ओर हाका निकाल कर पुलिस अपराधियों को ख़देरने में लगी हुई थी तो दूसरी ओर अपराधियों पुलिस को खुला चैलेंज दे रहे है हम आपको बता दे जिस मकान में चोरों ने हाथ सफाई का काम किया है वर्देश के एक लोटते नेत्रहिन सांसद रहे स्वर्गिया या मुना प्रिशाद शास्त्री का है सब नहीं की दिए हो? होलसस से गुशा है हागी गार्षा यह देगा होलसा हागी देवेंद्र सास्त्री हम लोग गाउं में थे खेती वाड़ी का सीजन है तो गाउं में थे पतनी गाउं में ही है और अभी हम से कलगबग साड़े क्यारा पर यहां पर आए तो यह देखा कि बाहर कताला तो लगा हुआ था बाहर का ताला खोल के जब अंदर आए तो यह में गेट है इसका ताला तूटा हुआ था अंदर यहीं से देखा आमने पुरा सामान बिखरा था और ऐसे सरसरी निगाख किचन में देखा तो वहां सेलेंडर नहीं है तो इसका यह सामान देखके ऐसा लग रहा है कि कोई देखती यहां पर चूरी करने के इरादे से गुसा था क्या-क्या सामान ले गया है अभी इसका कुछ पूरी तलासी इर्थिमान से पूरी तलासी की गई आप देख सकते हैं अंदर जाकर के पूरा सामान भी करा पड़ा है थाने में सुचना दे दी है